गौनि आ हो मो ciao कि वा अजकी क्लास में हमाच से मुतालिक सवालां को देखेंगे किस तरा से कोशन्स होते हैं चार्टरिक्स इसे अगने करूं तो अब आप इस प्र们 ऐसे तो मैं डियरेक्ली अपना उनको जानना ज़रूरी है जो रिलेशन्स होते हैं उसको हम सबसे पहले देखेंगे तो यहाँ पर यह parents है या फिर हम इनको grandparents भी कहेंगे तो उनके यहां पर children है और फिर उनके फिर ये children है तो किस तरह से हम relations होते हैं तो सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे तो यहां पर आप देख रहे है जो ट्री family ट्री है यहां पर तो यह जो यह त देख रहे हैँ यह क्या है यह उनका बेटा है अब इस तरह से अब यह बेटा है और यह उसकी वाइफ है तो इनका रिलेशन क्या है तो यह इनके लिए क्या हो गई वहू तो हम अंग्रेजी में क्या बोलेंगे इसको दॉटर इनला दॉटर इनला इनला ठीक है अब यह बेटी है और उसका शोहर उसका सब्सक्राइब करना है जब सिब्लिंग्स होते हैं यानि भाइफ यहां पर है तो हम वहां सिर्मोड की वहां होते हैं तो किस तरह से हम सिंबॉल्स को सिस्पाल करेंगे आगे हम देखेंगे सबसे पहलें रिलेशन के बारे मिशन करेंगे आब का यहां पर यह इनके बच्चे है तो जम आ दिन इसे का relation होता है अब मान लीजिए ये ए हैं और ये भी है तो यहां पर एक चीज़ बहुत important है जब सवाल पूछा ज़र आए एका relation बी के साथ क्या है क्या relation है एक या फिर बी का relation एक के साथ क्या है इस तरह से सवाल जो पूछा जाता है उसको जवाब देना है तो यहां पर यह तो क्या है है a grandяться है a grand children sometime granddaughter कि यहा पर बेटी है तो अच्छा चिए तो इसे अब यहां पर देखिए है हमने यहां पर एलिया और यहां पर बी लिया अब refuse हैं के का relation भी के साथ क्या है तब आप क्या कहेंगे Grand Mother कहेंगे, Grand Doctor कहेंगे, सवाल क्या पूछ रहा है, वह जहांदे नहाँ है, तो A का Relation B के साथ, A जो है, B के Grand Mother है, अगर B का Relation पूछा जा रहा है, तो वह Grand Daughter होगा, तो जब Examples हम दिखते जाएंगे, तो हमें और होगा. इसलिए मैं पहले बता दे रहा हूं कि जो सब सवाल पूछा जा रहा है एक रिलेशन बी के साथ क्या है, तो जो है बी के जिए ग्रैंड मदर है, इस तरह से ये grandfather, यह grandfather होगा, दीखिए यह आपस में भाई बहन है, siblings इसको हम कहते हैं, यह दो आपस में कहें, यह भी लड़की है, यह भी लड़की है, तो यह कहें, आपस में sister और यह brother है, उनका भाई है, इस तरह से, यह relation, अब यहाँ पर दीखिए, यह दो आपस में क्या होंगे, इनका relation क्या होगा, इस लड़की और यह लड़के का relation क्या होगा, तो इसको हम क्या कहते हैं, cousins, cousins कहते हैं, क्या कहते हैं, तो इस तरह से cousin, तो यहाँ पर यह relations, इसका चार्ट इसको समझना हमें जरूरी है, तो बहुत सारे relations हैं, और भी हम देखेंगे, और क्या होते हैं relation, अब यहाँ पर देखिए, यह तो कजिन हो गए, अब इस लड़के के लिए यह क्या लगते हैं, यह क्या है, आंट है, उसके आंटी होंगे, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पर, यह इसका जो रिष्टा है, यह मा के तरफ से है, या बाप के तरफ से है, वो भी हमें देखना है, मा की तरफ से, यह इनकी बेटी है, और यह, उनके मामी है, नहीं है, तो यह जब दिलेशन मा की तरफ से होता है, तो उसको मैटरनल आंट कह सकते हैं, मैटरनल रिलेशन, और अगर बाप के तरफ से रिष्टा है, तो उसको हम पैटरनल, यानि अगर उसको उर्दू में हम कहेंगे, मैटरनल जो रिलेशन होता है, उसको मादरी, मादरी, पदरी, इस तरह से रिलेशन होते हैं, तो मैटरनल अंकल खासका अगर माद से कोई रिष्टा है, तो वह मैटर्नल होगा.熱 नहीं यानि अलिए, अगर पैटरनल चाजा वगए तो आम तोरपर जो अंकल होता है, वह पैटरनल में यूज़ होता है, maternal में भी इसको अलग से mention किया जाता है, जब relation समबाद कर रहे हैं, और एक चीज़, अब ये आंट हो गए, ये इसके आंटी है, अब इसके लिए ये लड़कार क्या होगा, ये relation क्या है, तो उसका ये भांजा हो सकता है, अगर गर्ल है तो नाइस, नीस, नीस और नेफ्यू, इस तरह से भांजा बतीजे के लिए नेफ्यू का इस्तेमाल होता है, और भांजी और बतीजी के लिए, भाई की बेटी और बहन की बेटी के लिए नीस, तो इस तरह से relations है, आगे और भी हम देखेंगे, और एक चार्ट तो यहाँ पर जो relation में जैसे बता, A का relation B के लिए और B का relation A के लिए, जो सवाल, सवाल जब आप आएंगे, तो हम गर्वर ना कह सकते हैं कि यह इनके granddaughter है, A का relation B के साथ granddaughter का है, या B का relation A के साथ grandmother का है, नगर सवाल क्या पूचा गया, उसको हम ध्यान देना होता है, वो granddaughter के बारे में पूच रहे हैं या grandmother के बारे में, auntie के बारे में पूच रहे हैं, या फिर उनके nephew niece, वो relation, तो यह तमाम चीज़े हैं, अब इसको हम लेंगे X और इसको लेंगे Y, ठीक है, इस person को हम ने X लिया और इसको Y लिया, अब मैं एक simple question पुछता हूं, how X is related to Y, यह बेटा है, और यह उसकी बहन है, बहन का बहन भी है, बहन भी को लिए क्या, what is होता है, सालिक के लिए भी वही होता है, और बहन भी के लिए भी, how X is, अब यहाँ पर question क्या है, तो यह क्या X क्या हो गया, इसका, यह शक्स क्या हो गया, इसका, साला हो गया, इसके बीवी का भाई है इने, एक्स जो है, य बीवी का भाई है, सो अ व एक्स इस रेलेटेट टो आए, इस तरह से ये, ब्रदर इन लाँ, एक्स ब्रदर इन लाँ और य य अफ वाई, अब नेक्स और भी हम, रिलेशन को नेक्स चार्ड में देखा रहा हूं आपको, मदर्स और फादर्स शन आपके अम्मी का बेटा या अबा का बेटा आपका क्या होगा गांप नहीं हैं हम चेक करेंगे दिखेंगे आपके अम्मी का बेटा या आपके अबा मतलब इस तरह से कोशन पूछता है माँ पर कि मदर्स अम्मी का बेटा हो या अब का बेटा वह हमारा भाई होगा ठीक है मदर्स और फादर्स डॉटर वह बहन होगी अब्टी को भी बोला जाता है फिर अब बाकी बेटी हमारे क्या होगी है मारी सिस्टर होगी अंकल चाचा के लिए और मामू के लिए अंकल मदर्स ब्रदर याने मामू अगर मैंटर नल अगर रिलेशन लेंगे तो इस अगर मैंटर नल अगर मैंटर्नल में अगर लेंगे तो खाला पैटर्नल में लेंगे तो कुपो होंगे मदर्स और फादर्स फादर ग्रैंट फादर ठीक है और फादर्स मदर ग्रैंट मदर बेटे की बीवी संस वाइफ डॉर्टर्स हस्बंड बेटी का शोहर ग्रैंट कर्णा है खादर्स पादर्स तो हजबस्ट का सिस्टर या वाइफ का सिस्टर को जब के सको अलिगी इसको? यनु भतीजा रफिय। भाई की बेटी बुदर्स दोटर? नीस यह सुन की नीस रच वुदूर रओटर? यह है। नीस रॉटर मैं बुद्ध है। गजुटर्सुन 1990 शत्तन की जी का अलक सों सुन कर्बूड़न है। यह जंका टृर्डब प Goldman? इसर दिटेए, प्रुतनीज जाहिक है दें खिर्संपरर इंचर एंछत करके नगे आधारी लुके कि आरा बीकली आट Gलेट नहीं नेफिव, नीस, कजिन, ब्रदर इन लॉव, सिस्टर इन लॉव, ग्रेट ग्रेंट डॉर्डर, जो भी हमने अंसर्स लिके वो करेक्ट है, तो ये नॉलेज हमें होना जरूरी है, तुएंकि हम ब्लड रिलेशन्स, पुनी रिष्टे, वो पढ़ रहे हैं, ठेके हैं, सवाल, Q is the father of P, XI, second part, S is the son of R, yes second part, third part, but R is the only daughter of M, if Q and M are parents, how P is related to S, options हैं, ब्रदर, ग्रेंट फॉदर, ब्रदर इन लॉ, मैटर्नल अंकल, देखें यहाँ पर, मैटर्नल अंकल का वर्ड यूज हुआ है, मैटर्नल अंकल मतलब, मामू और या, खालू हो सकते हैं, अब इसको किस तरह से हम, हल करना है, देखें, सबसे पहले कहा देख, Q is the father of P, देखें, जब father है, तो हम यहाँ पर चंद signs इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर यह अप arrow या डाउन एरो का इस्तेमाल करेंगे, यह किस के लिए, father और son के लिए, अगर बहन भाई है, तो इस तरह का sign हम यूज करेंगे, अगर husband wife है, तो plus का sign बीच में यूज करेंगे, तो किस तरह से हम example में देखते जाएंगे, आब यहाँ पर क्या बताएगा है, Q is the father of P, तो Q यहाँ पर father है, इसके P की father, तो इस तरह से यहाँ पर देखिए, Q is the father of P, अब यहाँ पर इसको हम क्या लिखेंगे, प्लस का sign देंगे, यह प्लस का sign क्योंकि यहाँ पर male और female हमें पता नहीं है, तो male के लिए हम प्लस का sign यूज करेंगे, ब्रैकेट में और female के लिए minus का sign यूज करेंगे, अब भी मालूम नहीं है कि यह male है या female है, yes is the son of R, yes क्या है, son of R, मतलब R यहाँ पर father है, और yes क्या है, son, तो देखें यहाँ पर यह son है, yes is the son of R, क्यूंकि इनके बीच में कोई relation अभी तक हमें नहीं मिला, इसलिए हमने इसको side में लिखा, दो part हो गए, first part में Q is the father of P, yes is the son of R, तो यहाँ पर yes भी क्या है, यह son है, मतलब इसको भी हम plus sign लेगे, अब next क्या पूशा है, क्या जी आए यहाँ पर, R is the only daughter of Yam, तो R क्या है यहाँ पर, बेटी है, किसकी बेटी है, Yam की बेटी है, देखे, R is the only daughter, तो R यहाँ पर daughter है, किसके daughter है, Yam की daughter है, इसलिए R ने minus sign दिया, only daughter मतलब यहाँ पर, अक्लोलती बेटी, ठीक है, अब next देखे, एक कोशन का पार्ट, if Q and Yum are parents, तो यहाँ पर यह दोनों क्या है, Q और Yum, parents है, मतलब इनका जो relation है, यह husband और wife है, कौन Q और Yum, how P is related to Yus, P, Yus से किस तरह से related है, तो P का relation जो Yus के साथ है, वो maternal uncle है, क्यूंकि यहाँ पर यह इसके भाई है, तो यह क्या हो गया, इसके मामू हो गया, मामू हो गया, मामू मतलब maternal uncle, तो मैं बताए कि father के लिए हम यह sign use कर रहे हैं, son के लिए, और siblings जो बहन भाई होते हैं, इस तरह के हम sign use कर रहे हैं, और अगर husband wife हैं, तो बीच में plus का sign use करेंगे, और यहाँ पर हमें male female भी gender भी clear नहीं है, जहाँ पर हमें gender पता होगा, तो हम उसको female है तो minus लिखेंगे, और plus male है तो plus लिखेंगे, तो यहाँ पर क्या दिया गा है, Q is the father of P, तो यहाँ पर Q क्या है, father है, इसके father है वो, पी के father है, तो Q is the father of P, तो यह हमने sign इस तरह से, father उपर है और दर नीचे है, next देखिए, second part का है question में, yes is the son of R, तो yes son है, किस के son है, R के son है, yes is the son of R, son है इसलिए हम बेटा है, और यहाँ पर यह father है, तो यहाँ पर भी हम plus sign ले रहे हैं, तो यह दो नों में relation अभी यहाँ पर हमें नहीं मिला है, यह दो clear हो गए, two parts, yes is the son of R, but R is the only daughter of Yum, तो R यहाँ पर daughter है, किस के daughter है, Yum के daughter है, तो Yum के daughter कौन है, R, only daughter, यहाँने एकलोती बेटी, तो इस तरह से यहाँ पर यह relation हो गया, मतलब एक ही लड़की है, यह लड़का है, यह लड़की होए मतलब इसलिए यहाँ पर इसका gender नहीं दिया गया, हमने यहाँ पर gender नहीं लिखा, मगर क्या चीज़ बता रहा है कि only daughter है, तो यह daughter तो नहीं हो सकती है, समझ रहे हैं आप, यह only daughter का जो word क्या बता रहा है, कि यह only daughter है, मतलब P क्या होगा है यहाँ पर यह, automatically क्या हो जाएगा है इने, Sun हो जाएगा, तो यह आपस में, अब क्यों हैंड यह अमार, Parents, तो यह माबाफ हैं, तो यह दोनों क्या हो गया आपस में, बहन भाई, siblings, तो यह P के बहन का बेटा है, तो यह क्या हो गया, इसका मामू हो गया, उसका मामा या उसका मामू हो गया, तो how is, देखें यहाँ पर, P is related to yes पूछ रहा है, तो P किस तरह से, yes से related relation में है, उसका maternal अंकल हो गया, maternal अंकल, अगर yes is related to P, अगर पूछा तो आप क्या लिखेंगे उसका अंसर, तो यहाँ पर only daughter देने का मकसद क्या था, कि P को आप clear हो जाना, यह parents है, तो यह only daughter है, तो P भी इनका ही बेटा, इनका ही father है, इसके मतलब यह क्या हो गया है, इन्हे, son हो गया, अगर यह भी अगर, only daughter वर्ट नहीं होता, तो क्या हो सकता था, यह भी daughter हो सकती थी, और यहाँ पर relation change होता था, maternal aunt होते थे, clear हो गया, तो इस तरह से आपको एक diagram बनाना होता है, relations का, अब देखो, जो पहले टाप काम ने क्या उस तरह से है, P is the father of Q, तो यहाँ पर क्या है, P क्या है, father है, P और Q, तो P is the father of Q, तो यह father है, तो हमें plus sign ले, R is the son of P, R is the son of P, अब यहाँ पर यह father already है, तो R कौन है, बेटा है, दूसरा बेटा, दूसरा बेटा है, या पहला बेटा है मानम ने, क्योंकि Q है, is the son बुच रहा, Q is the son of P, only son नहीं बोल रहा, दूसरा बेटा भी हो सकता है, तो यह दोनों क्या हो गए, आपस में siblings हो गए, बहन भाई, या दोनो, भाई भाई भी हो सकते हैं, बहन भाई हो सकते हैं, इतना क्लियर हो गए, यस is the brother of T, देखिए यहाँ पर, नया relation, इसमें नहीं है यापर, यस is the brother of T, इसको हम नीचे लिखेंगे, यस, तो यहाँ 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 पर brother है, तो आप उसको हम प्लस लिखे, वो T का भाई है, यस is the brother of T, अब यहाँ पर देखिए, नेक्स्ट पाट क्या है, T is the daughter of Q, पी सर्थी यहाँ पर दॉर्टर है, यह डॉर्टर है, किसकी डॉर्टर है, क्यों की डॉर्टर है, अब क्या कोशन बूच रहा है, ग्रैंट फॉर्दर आफ येस, पी, तो ग्रैंट फॉर्दर आफ येस इस, कौन है, तो ये पार्ट्स को हम देखेंगे, देखेंगे ही हाँ पर, फर्स पोशन, सेकंड पोशन, थर्ड पोशन, तो पी is the father of Q, येने पी फॉर्दर हैं, किसके ? Q के, पी is the father of Q, R is the son of P, R क्या है, P का सन है, ये औराडी Q के father है, तो आर क्या हो गए यह पर यह इसका भाई हो गया तो यह सन है और यह दो आपस में बहन भाई ठीक है तो यह सिब्लिंग्स जिसको हम कहते हैं बहन भाई इस दे फादर अफ क्यों आर इस दे सन अफ पी यह क्यों के अब्बा है और यह आर जो है पी का बेटा है आर इस दे सन अफ पी इसका मतलब यह दो आपस में सिब्लिंग्स हैं बहन भाई हैं नेक्स क्या है यह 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 य फीमेल है डॉर्टर है किसकी डॉर्टर है यह क्यों की डॉर्टर है तो अब क्या पूछ रहा है दे ग्रैंड फॉदर ओफ यस यानि यस के नाना कौन यहां पर हैं तो यस के दिखिए यह उसके फॉदर या मदर हैं और यह उनके फॉदर है इसके मतलब क्या हुआ यस के जो ग्रैंट फॉदर कौन हो गया पी हो गया अब नेक्स देखिए इसी तरह से कॉशन है आप इसको ट्राइ कीजिए ठीक है यह इस दर सिस्टर आफ बी फस्ट पार्ट को हम देखेंगे इस दर सिस्टर आफ बी तो देखें यहां पर इस सिस्टर है इसको माइनस लिए लेंगे किसके सिस्टर है यह बी के सिस्टर है अलब सिब्लेंग से हैं कि सी इस दे मदर आफ बी कि सी इस दे मदर आफ बी यह मदर है माइनस के फिमेल है ठीक है यहां तक तो हमने देखा अब नेक्स्ट डी इस दे फादर आफ सी डी क्या है फादर है किसके फादर है सी के फादर है तर्ड बीड ले आपने दी इस दे फादर आफ सी इस दे मदर आफ डी इस दे मदर आफ डी इजो है यहां पर यह मदर है किसके हैं डी के मदर है तो यह इतने उपर चला गया ठीक है अब कोशन ध्यान से देखिए क्या पूछ रहा है डाट इस वरी इंपोर्टेंट यह तो अब ने कर लिया यह उसके मां है यह उसके दादा है तो यहां पर यह दादा है और यह उनकी पोती है यह ग्रैंड फॉदर है और यह ग्रैंड डॉटर है यह तो क्लियर है मगर कोशन क्या है डाट इस इंपोर्टेंट देन हो एई इस रिलेटेट टू डी ए रिलेटेट टू डी क्या है ग्रैंड डॉटर अगर हो डी इस रिलेटेट टू ए तब आपका जॉब क्या होता है किस तरह से पूछता है वह इंपोर्टेंट है उस हिसाब से में देखें यह पर दोनों ऑप्शन है आपको ग्रैंड फॉदर भी मिल रहा है ग्रैंड डॉटर भी मिल रहा है मगर एग्जैक्टली को समझना यह पार्ट क्या आप कूछ रहा है इसमें यह यह एड़ेटर दि टो एकर रिलेशन डिके सब्सक्राइब गार्ण द इसका रिवस कूछा है हो दी इसलेटर तो यह अंसर फॉल बी ग्रैंट फॉट्जैंट गिरॉट एंटर का कुशन नाया है आपकर्ड इंट्रुशन आम इसलों यह इस वीवाइफ इस निटूरी तो यहां पर देखिए, introducing a man, अब एक आदमी का introduce कर रही है, कौन कर रही है, a woman, who is introducing, a woman is introducing, किसका introduction दे रही है वो, a man का, तो यहां पर देखिए, इस question के part को हम क्या बोल रही है, वो important है, यहां पर यहां पर एक off हमने लिया, मतलब question के दो part है, जितने off हम लेंगे, उतने parts question के होंगे, my father, तो my father बोले तो यहां पर कौन है, वोमन के father, यह वोमन के father, his wife is the only daughter, his wife बोले तो यहां पर किसका introduction दे रही है, तो man का introduction दिया जा रहा है, तो यहां पर किस तरह से लिखेंगे इसको, तो यह man की बीवी है, याने जिस man का वो introduction दे रही है, तो उस man की बीवी, तो that man is a husband of that woman, याने उस आदमी की बीवी, क्या है, मेरे father की इकलोती बेटी है, याने वो खुद है, तो how is that man related to woman, वो क्या है, उसका husband, pointing to a man in a photograph, a woman said, तो एक फोटोग्राफ में एक आदमी की तरफ इशारा करते हुए, औरत कर रही है, औरत कर रही है, तो फोटोग्राफ में क्या कर रही है वो, एक आदमी की तरफ पॉइंट करके, उसकी तरफ इशारा करके कह रही है, क्या कर रही है, याने उस आदमी का, क्या है, भाई, ब्रदर, इस ब्रदर, इस ब्रदर्स फॉदर, उस आदमी के भाई के फॉदर, ब्रदर्स फॉदर, इस ब्रदर्स फॉदर, इस ब्रदर्स फॉदर, इस ब्रदर्स फॉदर, इस ब्रदर्स फॉदर्स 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 तो इस ब्रदर यानि उस आदमी का भाई whatever's father brother K father this father is the only son of my granddaughter my granddaughter father is the only son of my grandfather abh yaha pa how is the woman related to the man in photograph my grandfather my grandfather my grandfather my grandfather what is the man in the tree where is the woman in the tree brother grandfather my grandfather sister my grandfather my grandfather grandfather तो इसके भी grandfather है मतलब यह grandfather मतलब यह brother इसका ही है ठीक अब क्या पूछ रहा है कोशन क्या है हुआ है तो यह जो मन है यहां पर कौन इंडिक्शिंग दे रहे हैं यहां पर यहां पर यहां पर हीज़ा इसे किस तरह से रेलेटेटेट थे इसुस्टर ज़ीड़ीक है इंद्व सिस्टर देखें यहां पर यह तमाम क्यों से सिंबॉल सार रहे हैं उसे सिब्लिंग्स क्या रहे हैं यह सिब्लिंग से मतलब हम अपर नाम दिया वे हैं तो यह कुशन आप ट्राइ कीजिए चलिए चेकरते हैं और सोनु क्या है उसका बेटा है यहां पर हमें प्लस माइनस लिपने की ज़रूत नहीं क्योंकि आप पर अल्रडी नेम्स अर गीवन सब्सक्राइब की बेटी है इसका मतलब क्या हुआ यह डोनों सिब्लिंग्स है बहन भाई नेक्स थार्ड पार्ट में क्या है इफ सारी का इस सिस्टर आफ राजू सारी का राजू की बहन है इसाब से जो बहन की बेटी है तो इस हिसाब से जो बहन की बेटी होते हैं जिसको कहते हैं उसको क्या कहते हैं नीज तो यहाँपर हो रिटा इस रिलेटेट बॉल तो तब यहाँपर क्या होता अंकल उनकल होता या फिर मैंटरल उनकल्र क्लीट से खती है तो राजू तो रीता इस आफ राजू से लिए यह कुशन आप ट्राइ कीजिए आफ यहां पर तीन आफ हैं तो त्री पार्ट को हम लेंगे यहां तो तुम हम नीचे से जाएंगे पहले देखिए हर आंकल यानों जो गडूप्स इंट्रोडस दे रही है रही है तो उसको वहांसे जाएनगे गर्ल के कौन है वो हर अंकल गर्ल के अंकल ठीक है गर्ल के अंकल सब्सक्राइब में किया है वो फादर ऑफ हर अंकल तो उसके अंकल के फादर ठीक है यहां तक क्लियर होगा है दे फॉदर ऑफ हर अंकल तो गर्ल यहां पर है उसके अंकल के अंकल के फॉदर नेक्स क्या है यहां पर देखिए जट डॉर्टर तो डॉर्टर ऑफ दे फॉदर तो डॉर्टर ऑफ दे फॉदर अभी फॉदर के डॉर्टर तो कहां पर आएंगे फॉदर के डॉर्टर अंकल के बहन हो गए ने फॉदर के डॉर्टर मतलब अंकल के बहन हो गए तो फॉदर की डॉर्टर मतलब अंकल के बहन हो गए पे डॉर्टर एस दोर्टर का जाए तो किसका स्न है उस डार्टर का सन है अगर इंट्रिज़ुश्ट अब आइस दे शन खता Maori ऐजा दे डॉर्टर ऑफ दे डॉर्टर ओफ दे डॉर्टर जहिए अजरे गlor इंट्रली से दो कर इस डॉर्टर का जह स्वित किसके फॉदर ऑफ हर अंकल यानि वो लड़का किसका बेटा है उसके अंकल के फॉदर के बेटी का बेटा है तो पूशन क्या पूछ रहा है है हाओ दवाई इस लेटेट तो गर्ल अभी गर्ल को किस तरह से वो लेट करेगा तो यह बेटी किसकी हो गई है इसका अंकल है तो यह इने इसकी कौन हो गई है से मतलब इसका क्या हो गया तो यह बेटी हो सही तो इसकी हो गये इस के बेटी किसकी हो गई है इसदफर की यानि इसके यह मामु है तो यह बेटी स्की हो गए तो लड़का क्या हो गया reflectे कुछ गोके माँप करके मतलब कितने यहां पर relation गए हैं उसको हम क्या गरहें जितने है first part मतलब हर अंकल तो कौन इंट्रोड़क्शन दे रहा है अगल इंट्रडूस्ट तो गल क्या कर रही है कि उसके अंकल तो हम first part को देखेंगे देखेंगे और एक बार देखेंगे हम तो हर अंकल मतलब उस गर्ल के अंकल ठीक है first part हो गया the father the father मतलब the father of her uncle यहां पर the father किसके father रहे हर अंकल के father अंकल के father मतलब यह नाना हो गया इसके ठीक है कि यह हो गया अब next part क्या है the daughter कि अब the daughter किसका डॉटर इसको यहां पर पीछे से लेट करना है the daughter of the father यहां पर the daughter third अब यह दो हो गएं दो पार्ट हो गए फस्ट हो गाए थर्ड पार्ट में क्या गए दड़ डॉटर अब डॉटर किसके डॉटर है यह father की डॉटर है मतलब क्या हुआ अंकल के बहन अंकल के बहन बोले तो डॉटर यहां पर यह डारेक्ली हम समझ ले सकते हैं कि यह इसकी मा है अब यह होगा थर्ड पार्ट दे सन ओफ डॉटर अब देखिए फॉर्थ में क्या है आप फॉर्थ पार्ट में दे सन है दसन किसका है दे सन ओफ डॉटर बन गया यह ट्री बन गया इस तरह से अब कोशिन क्या पूच रहे दढ़ ऑई ड्र गर्ली तो बाई तो सन यह पर को बाई को क्या गर्रहा है वा अर्शन की तूर पर इंट्रीश कर रही है तो यहां पर बॉय गर्ल के साथ किस तरह से यहां पर इसकी बेटी है यह दोनों सिब्लिंग्स है मतलब यह इसका क्या हो गया भाई हो गया तो यहां पर क्या कुशन है Q is the father of P Q क्या है father है male है किसके P के Q is the father of P R is R and yes are sisters Q क्या है यहां पर R and yes इसको हम साइड में लिखेंगे कहीं पर R and yes are sisters यह दोनों female है second part हो गया R and yes are sisters son of P is the brother of yes son of P यहांने P का जो son है क्या है वो brother of yes yes का brother है मतलब क्या होगा यहां पर यह yes का brother है yes का जो sister है वो R है ठीक है इसको में लिए आपस कि यह तमाम आपस में siblings है next क्या पूछ रहा है then Q is related to R Q is यह तो आप हम लिए रहे हैं इसको डबल हमने यह आप लिखा हुआ है क्या है क्यूशन Q is related to R यानि how Q is related to R तो यहां पर यह भाई बहन है यह उनके क्या है father है और यह उसके father है ठीक है तो अब यह क्या हो गए इसके आना हो गए या दादा हो गए यह यह पर यहां पर यहां पर पी है और पी के father क्यूँ है तो इस तरह से how क्या पूश रहे हैं यहां पर Q is related to R तो क्यूशन अगर इस तरह से उता हूँ आपर granddaughter क्योंकि यहां पर देखिए माइनस का sign है यह female है तो how R is related to Q तब आपका अंसर क्या होगा granddaughter तो आपके options में तो यहां पर नहीं है तो question confusion का कोई सवाल नहीं है तो how Q is related to R grandfather ठीक है तो इस तरह से यह class हम यहीं पर खतम करते हैं रह से खता है किस्वार चार भाइब माइब आपके तो कि यहास अंसे रावा नहीं है झाल किस्वारी आपके ऊड़िए